जय हिंद दोस्तों, मेरा नाम अंकित सिन्हा है और इस वीडियो में हम अपने डिस्कशन को कंटिन्यू करेंगे और themes in Indian history class twelve NCERT new वाली का जो पार्ट टू है उसका डिस्कशन चल रहा है हमारा और थीम फाइव यानी through the eyes of travellers हम डिस्कस कर रहे हैं। काफ़ी इंपॉर्टेंट ये चैप्टर्स है और इसमें जो अलग अलग तरीके के यात्री अलग अलग देशों से हमारे देश भारत में पहुँचे, कब दस से लेकर के सत्रहवीं शताब्दी तक, उनके परसेप्शंस, उनके सोसाइटी को लेकर के जो परसेप्शन है और उनसे संबंधित जो इंपॉर्टेंट फैक्ट्स है वो चीज़ें हम इस चैप्टर में डिस्कस करेंगे। एक बार बहुत ही क्विक रिकैप करेंगे हम दो मिनट के अंदर, क्योंकि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन इसके बाद हम कवर करने वाले हैं। और लास्ट के वीडियो को अगर आपने नहीं देखा है तो ज़रूर देखें, because तभी आपको कंप्लीट प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को सॉल्व करने में क्लैरिटी मिलेगी। सबसे पहले हमने बात की विजयनगर एम्पायर की, तो फिफ्टीन सेंचुरी में यात्री आते हैं अब्दुल रजाक समरकंदी। और इसके बाद हमने अल बरूनी की बात की जो उज्बेकिस्तान से आते हैं, इब्न बतूता जो मोरक्को से आते हैं, जबकि जो बर्नियर है ये सत्रहवीं शताब्दी में यात्री हैं भारत आने वाले। किताबुल हिंद की हमने बात की, अल बरूनी के द्वारा लिखी गई हैं और अल बरूनी जो है ये इनका जन्म 973 में होता है और ये महमूद गजनवी के साथ भारत आते हैं। अल बरूनी की बुक का क्या नाम है? किताबुल हिंद, जो अरेबिक भाषा में लिखी गई है। बात करें इब्न बतूता की तो इनकी बुक का नाम क्या है? रहला, जो कि किस भाषा में लिखी गई है? अगेन ये भी अरेबिक में लिखी गई है। और भारत कब आते हैं? तो ये 1333 में भारत आते हैं और ये इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा ईयर। और ये किनके दरबार में है? तो मोहम्मद बिन तुगलक के दरबार में। Now video post करके इस क्वेश्चन का आंसर करिए। देखिए C D S two thousand twenty का ये क्वेश्चन है। अल बरूनी की जो पुस्तक है किताबुल हिंद, ये किस भाषा में लिखी गई थी? अरबिक, पर्शियन, उर्दू या टर्किश? तो अभी हमने इसे डिस्कस किया है कि चाहे हम बात कर लें अल बरूनी की किताब किताबुल हिंद की या फिर इब्न बतूता का जो वर्क है रहला, इसकी, दोनों ही जो फेमस किताबें हैं ये अरबिक के अंदर लिखी गई हैं, राइट। तो पर्शियन से आपको कंफ्यूज बिल्कुल नहीं करना है, सही आंसर क्या है? अरबिक। ये सवाल भी सी डी एस के अंदर पूछा गया है, सी डी एस 2020 का क्वेश्चन है। Ibn Battuta went to China as the envoy of which of the following Delhi sultans. तो आपको ये बताना है कि इब्न बतूता चाइना गए थे एम्बेसडर यानी एनवॉय के रूप में, किस दिल्ली सुल्तान से, किस दिल्ली सुल्तान के एनवॉय के रूप में? क्या अलाउद्दीन खिलजी थे वो, मोहम्मद बिन तुगलक, फिरोज शाह तुगलक या इल्तुतमिश? तो ये हमने डिस्कस किया ऑलरेडी कि इब्न बतूता जो है ये मोहम्मद बिन तुगलक के दरबार में होते हैं और एज अ काजी वर्क करते हैं काफ़ी लंबे समय तक, लेकिन कुछ मिसअंडरस्टैंडिंग के कारण उन्हें जेल में डाल दिया जाता है तुगलक के द्वारा। बट बाद में जब ये क्लियर होते हैं सारी चीज़ें तो इन्हें एनवॉय के रूप में भी अपॉइंट किया जाता है। किनके द्वारा? तो मोहम्मद बिन तुगलक के द्वारा। तो देख सकते हैं आप, बहुत सरल से सवाल है और अभी हमने ये सारी चीज़ें डिस्कस करी हैं।
अब ये सब जो सवाल हैं ये बहुत बार पूछे गए अलग अलग तरीके से, तो रिपीटेड क्वेश्चन मैं नहीं ले रहा हूँ जो जिनमें थोड़ी यूनिकनेस मुझे दिखी है। तो ऐसा मत सोचिएगा कि केवल दो चार बार बस सीडीएस और अन्य एग्जाम में पूछा गया। एनडीए, सीएपीएफ बहुत सारे पेपर में इनसे संबंधित क्वेश्चंस हैं, और बट जो एकदम वर्बेटिम रिपीटेड है या बिल्कुल लैंग्वेज को ही बस चेंज किया गया, उन क्वेश्चंस को लेने का कोई खास मतलब नहीं है। बट ऐसे क्वेश्चंस मैं ज़रूर लूँगा जो थोड़ा भी यूनिक है। जैसे देखिए इसमें क्या पूछा जा रहा है कि रहला जो है ये कब और किन के द्वारा लिखा गया है। तो क्या ये अरबिक में लिखा गया, क्या ये पर्शियन में लिखा गया, पर्शियन में लिखा गया, इटालियन में लिखा गया। मतलब पूरा ऑप्शन आपको पढ़ने की जरूरत नहीं है, डायरेक्टली आप आंसर मार्क करेंगे ऑप्शन ए, क्योंकि अरबिक में लिखा गया इब्न बतूता के द्वारा, राइट। पर्शियन का कोई सवाल ही नहीं उठता, तो सही आंसर क्या है, ऑप्शन ए। नाउ इस क्वेश्चन को ट्राई करिए। देखिए क्या कहा जा रहा है, सीडीएस का ही प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है। इब्न बतूता का जो वर्क है रहला, जो 1355 में कंप्लीट हुआ, ये क्या था? क्या ये कोई ऑटोबायोग्राफी था? ये अकाउंट था दिल्ली सुल्तान्स का ऐबक से लेकर के तुगलक तक? क्या ये कोई रिलीजियस टेक्स्ट था? क्या अकाउंट था ट्रेड का मोरक्को के साथ? तो ये आप आराम से सोचिए, क्योंकि ये एलिमिनेशन से ही सॉल्व होगा, ये डायरेक्टली हमने नहीं कवर किया, NCERT में डायरेक्टली है भी नहीं। सो, हमने देखा ये किसी तरह की कोई ऑटो ऑटोबायोग्राफी नहीं थी, बल्कि ये एक तरीके का सोसाइटी के बारे में, अलग अलग चीज़ों के बारे में था, बट डायरेक्टली किसी किंग की ऑटोबायोग्राफी नहीं थी। और दूसरा ये कि क्या कोई अकाउंट था? बिल्कुल नहीं। मतलब रूलर्स के बारे में बहुत कम डिस्कशन है, rather than social life, trade, इन चीज़ों के ऊपर डिस्कशन है। क्या कोई रिलीजियस टेक्स्ट था? बिल्कुल नहीं। इवन अगर हम देखें तो रहला के बारे में रिलीजियस से ज़्यादा सोशो कल्चरल एस्पेक्ट्स पर फोकस किया गया है, तो एक ही ऑप्शन बचता है। हाँ, ये बात सही है, ट्रेड वगैरह पर भी डिस्कशन है, और ये चीज़ डायरेक्टली NCERT में नहीं, बट फिर भी हमने प्रीवियस ईयर क्वेश्चन के साथ इसे डिस्कस कर लिया ताकि ये चीज़ आप नोट डाउन कर लें, आगे चल के ये स्टेटमेंट के फॉर्मेट में पूछा भी जा सकता है। तो जैसा कि हमें पता है इब्न बतूता मोरक्को से आए थे, इसलिए ट्रेड वगैरह पर भी डिस्कशन है। वैसे NCERT के अकॉर्डिंग अगर हम देखें तो यहाँ पे बताया गया कि ये एक तरीके से रिच और इंटरेस्टिंग डिटेल्स दी गई हैं सोशल और कल्चरल लाइफ से संबंधित। दोस्तों ना हम अपने डिस्कशन को आगे बढ़ाते हैं। जैसा कि हमने डिस्कस किया था कि आ, सबसे बड़ी प्रॉब्लम जो रहला में देखने को मिलती है वो इब्न बतूता के साथ ये थी कि केवल रोबर्स ही नहीं बल्कि वो होमसिक भी हो जाते हैं, उन्हें घर की काफ़ी याद आती है और बिल्कुल वो एक तरीके से लोनली फील करते हैं। और या, यात्रियों को तो खास करके बहुत ज़्यादा खतरा था। इवन हमने देखा कि बहुत ही बुरे तरीके से इनके जो साथी हैं उन्हें लूटा जाता है एक तरीके से, और बहुत ही दिक्कतों का सामना करना पड़ता है यात्रा में। अलबरूनी और इब्न बतूता के नक्शे कदम बहुत सारे अन्य यात्री भी आते हैं, जैसे अब्दुल रजाक समरकंदी की हमने बात की थी, ये फोर्टीन फोर्टीज़ के दशक में साउथ इंडिया को विजिट करते हैं। और महमूद वाल वाली बल्खी की हमने बात की जो सिक्सटीन ट्वेंटीज़ में आते हैं, और शेख अली हजीन की जो कि सेवनटीन फोर्टीज़ में नॉर्थ इंडिया आते हैं। ये नाम इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा।
ना दोस्तों हम बात करेंगे बर्नियर के बारे में। अगेन मैं एक बात बता दूं आपको कि हमने अलग से ट्रेवलर्स पर डिस्कशन किया है, तो उसके प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को आप जरूर कवर करें, बिकॉज यहाँ पे बर्नियर और उनसे संबंधित प्रीवियस ईयर क्वेश्चन हम दोबारा नहीं कवर करेंगे। तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं वीडियो की लिंक डाल दे रहा हूँ, वहाँ से आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चन एटलीस्ट जरूर कवर कर लें। और वो मैंने पर्टिकुलरली पीडीएफ फॉर्मेट में आपको पीडीएफ भी प्रोवाइड कर दी, इंपॉर्टेंट पॉइंट्स जो हमने उस वीडियो में डिस्कस किए हैं। तो पीडीएफ आपको कहाँ मिलेगी, Telegram Channel के अंदर आपको जाना है और फाइल सेक्शन में जाइएगा हमारे facetsofupsc चैनल के तहत, वहाँ आप इजीली पीडीएफ को एक्सेस कर सकते हैं। देखिए हम नाउ बात करने वाले बर्नियर की। तो बर्नियर पेशे से डॉक्टर थे और देखिए पोर्टुगीज़ के बारे में हमें पता है कि पोर्टुगीज़ जो है ये 1500 ईस्वी से भारत आना शुरू करते हैं और इन्होंने काफ़ी कुछ अकाउंट्स भी लिखा है जो सोशल कस्टम, रिलीजियस प्रैक्टिसेस, इन चीज़ों से संबंधित है। अब इनमें से कुछ, जैसे अगर हम बात करें जेसुइट रोबर्टो नोबिली की, इन्होंने इंडियन टेक्स्ट को भी ट्रांसलेट किया है यूरोपियन लैंग्वेजेस में। तो अगर एक टफ क्वेश्चन फ्रेम किया जाए कि बताइए किस पोर्टुगीज़ ने इंडियन टेक्स्ट को यूरोपियन लैंग्वेज में ट्रांसलेट किया है, तो आंसर क्या होगा, जेसुइट रोबर्टो नोबिली। और ऐसे क्वेश्चन देखिए पूछे जा रहे हैं बिकॉज क्वेश्चंस का दायरा तो लिमिटेड है, बहुत ज़्यादा स्टैंडर्ड बुक से बाहर जाया, जाया भी नहीं जा सकता। तो NCERT से अब क्वेश्चन जब फ्रेम किए जाएंगे तो ऐसे बुक्स वाले क्वेश्चन भी बहुत सारे फ्रेम किए जा रहे हैं। तो अगर आप नेक्स्ट ईयर के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं तो इन चीज़ों पे स्पेशल फोकस रखें, बिकॉज बुक से या कोई इंपॉर्टेंट फैक्ट से NCERT के अंदर अगर वो चीज़ है तो वो बहुत इंपॉर्टेंट बन जाती है। ना बात करते हैं देखिए पोर्टुगीज राइटर्स की, तो इनमें बारबोजा का नाम आता है, डुआर्टे बारबोजा, ये भी ट्रेवलर थे। और बारबोजा ने एक बहुत ही डिटेल्ड अकाउंट लिखी है जो कि ट्रेड और सोसाइटी से संबंधित है साउथ इंडिया के। साउथ इंडिया के अंदर हम बात कर रहे हैं, अगर आपसे डायरेक्टली पूछ लिया जाए कि बारबोजा ने नॉर्थ इंडिया से संबंधित डिस्कशन लिखा है तो वो बात गलत होगी। और इसके बाद 1600 ईस्वी में अगर हम देखें तो बहुत सारे Dutch, English, French travellers Bharat आते हैं। दोस्तों यहाँ पे हम स्पेशली बात करेंगे French jeweller Jean Baptiste Tavernier की। यहाँ से सिविल सर्विस में क्वेश्चन आया डायरेक्ट। तो देखिए हम ज्वेलर की बात कर रहे हैं। दोस्तों टेवर्नियर जो है ये जेम मर्चेंट होते हैं पैसे से, यानी हीरो का व्यापार करते हैं, और ये फ्रांस से होते हैं और ये भारत एक दो नहीं बल्कि छः बार ट्रेवल करते हैं। तो आप समझ सकते हैं कि ट्रेड में डेफिनेटली काफ़ी फ़ायदा हो रहा होगा, तभी ये इतनी बार ट्रेवल कर रहे हैं। और ये चीज़ पूछी भी गई है एग्जाम्स के अंदर, तो ध्यान रखिएगा स्पेशली। तो टेवर्नियर को बर्नियर से कंफ्यूज नहीं करना है, ठीक है। बर्नियर डॉक्टर थे, लेकिन टेवर्नियर जो है ये जेम मर्चेंट थे। और ये ट्रे, ट्रेडिंग कंडीशन जो इंडिया में थी इनसे भी काफ़ी ज़्यादा आकर्षित थे और इन्होंने कंपेयर भी किया इंडिया को ईरान और ओटोमन एम्पायर के साथ। अब देखिए इनमें से कुछ जो ट्रेवलर्स हैं, जैसे इटालियन डॉक्टर मनुची की बात करें, मनुची भी डॉक्टर थे और ये कभी यूरोप रिटर्न ही नहीं करते हैं। तो एक लाइन का पॉइंट है, बट एग्जाम के अंदर जब पूछा गया ये आई थिंक CDS में पूछा गया तो बहुत लोग यहाँ पे कंफ्यूज हो गए। तो ऐसे छोटे-छोटे फैक्ट्स वैसे भी याद नहीं रहते और ये तभी याद रहेंगे जब आप इन्हें अपने शॉर्ट नोट्स में इंक्लूड करें।
और तब आप बार बार जब रिवाइज करेंगे तो ही ये चीज़ें याद रह पाएंगी। अभी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन जब हम करेंगे तो देखेंगे अभी जितना हमने डिस्कस किया उसी से तीन चार सवाल हमारे कवर हो जाते हैं इन हाईलाइटेड पार्ट से। दोस्तों नाम बात करते हैं बर्नियर की। देखिए बर्नियर अगेन फ्रांस से होते हैं, पेशे से ये एक डॉक्टर होते हैं, डॉक्टर ही नहीं हिस्टोरियन, फिलोसोफर, बहुत सारे कार्यों से ये जुड़े हुए हैं और ये मुगल एम्पायर में पहुंचते हैं। और क्या रीज़न रहता है? ऑब्वियसली अपॉर्चुनिटीज़ की तलाश रहती है, बेटर अपॉर्चुनिटीज़ की। और ये भारत में बहुत लंबा समय बिताते हैं, बारह साल तक भारत में रहते हैं। ईयर याद नहीं रखना है आपको, बस ये याद रखना है कि ये दारा शिकोह के फिजिशियन से जुड़े हुए थे, यानी दारा शिकोह के फिजिशियन के रूप में काम करते हैं। दारा शिकोह के हेल्थ से संबंधित बाकी सारी चीज़ों का ख्याल रखना, ये इन्हीं को ये काम सौंपा जाता है। और दारा शिकोह कौन है? तो दारा शिकोह शाहजहाँ के बड़े बेटे हैं। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट फैक्ट, बहुत ही अच्छे से आपको याद रखना है कि जो बर्नियर हैं ये दारा शिकोह के फिजिशियन के रूप में कार्य करते हैं ना। और इसके बाद फिर क्या है, इंटेलेक्चुअल और साइंटिस्ट के रूप में भी ये काम करते हैं। किनके साथ? दानिशमंद खान के साथ। दानिशमंद खान कौन है? तो मुगल कोर्ट की एक नोबेल होते हैं जो आर्मेनिया से होते हैं। तो ये चीज़ ध्यान रखिएगा स्पेशली दारा शिकोह वाला फैक्ट। ना बात करते हैं ईस्ट और वेस्ट को कंपेयर करने का काम किनके द्वारा किया गया। तो बर्नियर भारत के अलग अलग हिस्सों में ट्रेवल करते हैं, बहुत लंबा समय ये बिताते हैं क्योंकि बारह साल में ये काफ़ी ज़्यादा ट्रेवलिंग करते हैं और बहुत अलग अलग तरीके के अकाउंट्स लिखते हैं और ये कंपेयर भी करते हैं सिचुएशन को। खास करके ये यूरोप से होते हैं तो इंडिया की सिचुएशन को यूरोप के साथ कंपेयर करते हैं। अपनी ज़्यादातर राइटिंग से किन्हें डेडिकेट करते हैं? लुइस फोर्टीन को। लुइस फोर्टीन कौन होते हैं? उस टाइम के किंग होते हैं फ्रांस के। ये भी क्वेश्चन डायरेक्ट पूछा गया है कि बताइए कि कौन जो है ये अपने मेजर राइटिंग्स को डेडिकेट करते हैं फ्रांस के किंग लुइस फोर्टीन को। तो आंसर क्या निकल करके आएगा? बर्नियर। या ये भी पूछा जाता है बहुत बार कि किस किंग को डेडिकेट किया इन्होंने, तो ऐसे फैक्ट से क्वेश्चन पूछे जाते रहे हैं। इसके बाद नाव आगे बात करते हैं इनके कंपैरिजन की। तो देखिए बहुत सारा ये अन्य जो डिस्कशन है, अपना जो ये अकाउंट्स हैं, ये फॉर्म ऑफ लेटर्स के रूप में लिखते हैं किन्हें? ऑफिशियल्स को और मिनिस्टर को। और एक तरीके से आप कह लें कि इंडिया को एक ब्लीक सिचुएशन में दिखाया जाता है जब यूरोप के डेवलपमेंट्स के कंपैरिजन में बात की जाती है तो। और इससे इस तरीके से हम यह भी कह सकते हैं कि बहुत सारे स्टेटमेंट जो है ये एक्यूरेट नहीं थे। और ये चीज़ हमेशा ही हिस्ट्री में रही है कि किसी भी बुक को या किसी भी चीज़ को हम हंड्रेड परसेंट ट्रू नहीं मान सकते हैं। इवन जो अशोकन एडिक्ट्स है या जो अन्य भी चीज़ें हैं, इनको बिल्कुल हंड्रेड परसेंट हम कह सकते हैं कि वो चीज़ करेक्ट हो भी सकती है, नहीं भी, तो इसमें एक तरीके से डाउट वाली बात भी देखने को मिलती है। और अगर डाउट ना भी रहा तो एजिग्रेशन तो ज़रूर रहता है। इवन जो अशोक के द्वारा अपने अभिलेख में लिखा गया है कि काफ़ी बड़ी संख्या में, इवन संख्या भी मेंशन की गई है, तो बहुत सारे हिस्टोरियंस ने उस बात को नहीं माना है, कहा है कि वो संख्या कुछ कम रही होगी। तो इस तरीके की बात आपको हमेशा दिमाग में लेकर के चलनी है। ये मैं इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि स्टेटमेंट्स में पूछा जाता है कि क्या जो बर्नियर ने ये बात बताई या कंपैरिजन क्या ये बिल्कुल एक्यूरेट था, तो ऐसी बात पे थोड़ा सा आप डाउट रखें बिकॉज ये हमेशा एक्यूरेट नहीं हो सकते थे।
हाँ, लेकिन जब ये चीज़ पब्लिश की गई तो ये बहुत ज़्यादा पॉपुलर हुई, बिकॉज एक तरीके से कंपैरिजन किया गया इंडिया और यूरोप की सोसाइटी का। ये कौन है? तो यही टेवर्नियर भाई साहब हैं जो मर्चेंट थे, जेम मर्चेंट। अब जैसा कि हमें पता है बर्नियर मुगल दरबार से जुड़े हुए थे, तो ये बहुत सारा ट्रेवलिंग भी इन्हें आर्मी के साथ करना पड़ा। तो इन्होंने अपना जो डिस्क्रिप्शन लिखा है जब आर्मी का मार्च होता है कश्मीर पर, तो इन्होंने बहुत सारी बातें लिखी हैं। जैसे बर्नियर के अकॉर्डिंग हम देखें कि इन्होंने एक्सपेक्ट करा कि इन्हें दो तुर्कोमन हॉर्सेज दिए जाएंगे, एक पावरफुल पर्सन केमल होगा, ड्राइवर होगा, ग्रूम होगा इनके हॉर्सेज के लिए। बहुत सारी बातें इनके द्वारा लिखी गई हैं। इवन आप देखें तो बहुत कुछ इससे आप अंदाज़ा भी लगा सकते हैं। पिलो की बात की जा रही है, मेट्रेसेस की, राउंड लेदर टेबल क्लोथेज की जिन्हें मील्स के जैसा यूज किया जा सके, कुछ few napkins of dye cloth और स्मॉल बैग्स जिनमें क्यूलिनरी यूटेंसिल्स देखने को मिले। तो इस तरीके की बातें हैं और ऐसे क्वेश्चन तो डायरेक्टली नहीं पूछे जाएंगे, बट एटलीस्ट आइडिया होना चाहिए कि जो बर्नियर हैं इनके कार्य एक तरीके से मुगल आर्मी के बारे में भी बहुत कुछ बताते हैं। दोस्तों बर्नियर जैसे बहुत सारे ट्रेवलर्स थे जिन्होंने इंडिया की सोसाइटी को यूरोप की सोसाइटी से कंपेयर करा। और जैसा कि हमें पता है कि उस टाइम पे ऑब्वियसली एक कॉन्टिनेंट से दूसरे कॉन्टिनेंट में ट्रेवल करना एक काफ़ी बड़ी बात होती थी, तो बहुत ही कम लोग ट्रेवल कर पाते होंगे। तो ज़्यादातर जो जिन्हें जिज्ञासा होगी, एक तरीके से क्यूरियोसिटी रही होगी कि हम भी जाने भारत के विषय में क्या है, यूरोप के लोगों को या भारत के लोगों को लगता होगा कि यूरोप में किस तरीके से चीज़ें चल रही हैं, तो वो बुक्स का सहारा लेते थे। और यही रीज़न है कि ये बुक्स इतनी पॉपुलर हुई और जो राइटिंग्स रही यूरोपियन ट्रेवलर्स की, एक तरीके से इंडिया की छवि यूरोपियंस के मन में बनाने का एक काम किया गया इनके द्वारा। और बाद में 1750 के बाद जब इंडियंस जैसे शेख इतिसमुद्दीन और मिर्ज़ा अबू तालिब ये ट्रेवल करते हैं यूरोप में और इस इमेज को कन्फ्रंट करते हैं कि यूरोपियंस की भी अपनी एक तरीके से सोसाइटी है और ये भी इन्फ्लुएंस करने का प्रयास करते हैं खुद के वर्जन ऑफ मैटर को प्रोड्यूस करके। तो जैसा कि मैंने बताया कि बर्नियर की जो बुक है ये काफ़ी ज़्यादा सक्सेसफुल रही और फ्रांस में पब्लिश की गई है कब, 1670 में, और कई सारी भाषाओं में यहाँ पे अनुवाद देखने को मिलता है। तो मोस्ट पॉपुलर बुक रही उस टाइम की। इंग्लिश में, डच में, जर्मन में, इटालियन में, बहुत सारी भाषाओं में ये ट्रांसलेट किया गया। और एक तरीके से कह लें कि 1670 से 1725 के बीच इनके बुक को एट बार, एट बार यहाँ पे रिप्रिंट किया गया और इस तरीके से इंग्लिश में भी ये सोलह सौ चौरासी में तीन बार रिप्रिंट किया गया। देखिए अलबरूनी ने संस्कृत के बारे में क्या कहा है। संस्कृत के बारे में अलबरूनी के द्वारा ये कहा गया है कि अगर आप संस्कृत को जीतना चाहते हैं यानी सीखना चाहते हैं तो यह आप संस्कृत आपको आसान नहीं लगेगी, बिकॉज जो लैंग्वेज है इनमें इनॉर्मस रेंज देखने को मिलता है। चाहे आप बात कर लें वर्ड्स की या इन्फ्लेक्शन की, जैसे Arabic calling one and the same thing by various name both original and derivative and using one and the same word for a variety of subject which in order to be properly understood must be distinguished from each other by various qualifying epithets. तो वही बात है कि एक शब्द के बदले में अलग-अलग शब्द का प्रयोग किया जाता है तो एक वेराइड रेंज देखने को मिलता है जिससे भाषा कठिन हो जाती है।
देखिए, ट्रेवलर्स भी उस टाइम के समझदार ही होते हैं, तो सारी चीज़ें जो वो पढ़ते हैं या जो उन्हें बताई जाती हैं उस पर वो विश्वास नहीं करते हैं। जैसे एक बार वुडन आइडल की बात की जा रही है, when faced with the story of a wooden idol they supposedly lasted for इतने ईयर्स, मतलब दो लाख से भी ज़्यादा पुराने ईयर्स की बात की जा रही है। तो अलबरूनी ने सवाल किया कि इतने लंबे समय से एक वुड कैसे, यानी एक लकड़ी का जो आइडल है ये इतने समय तक कैसे रह सकता है। तो दोस्तों, जैसा कि हमने देखा कि जो ट्रेवलर्स हैं ये जनरली कंपेयर करते हैं जो भी वो इंडिया में देखते हैं और जिन चीज़ों से वो फेमिलियर होते हैं। तो ये तो बहुत ऑब्वियस सी बात है, because ये किसी नई जगह में जा रहे हैं तो सारी चीज़ें एक तरीके से नई लगती हैं, तो उन चीज़ों को कंपेयर करके देखा जाता है। और प्रत्येक ट्रेवलर ने अलग-अलग तरीक़ों को अपनाया है, सबकी अपनी एक स्ट्रेटजी है चीज़ों को लिखने की, और इस तरीके से उन्होंने समझाने का प्रयास किया है जो भी उन्हें यूनिक लगा। जैसे अलबरूनी की बात करें तो ये अवेयर थे कि क्या-क्या प्रॉब्लम्स हैं, because वो भी उसी रास्ते से गुजरे हैं तो वो प्रॉब्लम्स के बारे में काफ़ी अच्छे से अवेयर हैं। तो इन्होंने बहुत सारे बैरियर्स बताए हैं और that he left obstructed understanding. तो यही बात है कि बहुत सारी चीज़ों को समझने में इन्हें समस्याओं का सामना करना पड़ा। पहली चीज़ तो भाषा रही, भाषा समझना बहुत मुश्किल था इनके लिए, और संस्कृत बहुत अलग है अरबिक से ऑब्वियसली और पर्शियन से, इसलिए इन्हें भी जो आइडियाज़ हैं, जो कॉन्सेप्ट्स हैं, ये ईजिली ट्रांसलेटेड मिलते भी नहीं थे एक भाषा से दूसरी भाषा में। तो भाषा में काफ़ी ज़्यादा कठिनाई हुई अलबरूनी को। दूसरा जो उन्हें प्रॉब्लम देखने को मिला वो ये कि डिफरेंस देखने को मिला रिलीजियस बिलीफ और प्रैक्टिसेस में। तो भले ही समस्याएँ रहीं, फिर भी अगर आप देखें अलबरूनी के वर्क्स को तो ये काफ़ी ज़्यादा डिपेंड रहे ब्राह्मण्स के वर्क्स पर, और जो बेसिकली वे, वेद हो गए, पुराण हो गए, भागवत गीता हो गए, इनके पैसेजेस को ऑफन ये कोट करते हैं अपने पुस्तकों में। और इवन जो पतंजलि के वर्क हैं और मनुस्मृति है, इन चीज़ों को भी कोट करने का काम किया जाता है अलबरूनी के द्वारा। तो कल को अगर ऐसा स्टेटमेंट बने कि अलबरूनी ने अपने बुक्स में पुराणों से, भागवत गीता से, इनके पैसेजेस से कोट किया है, तो फिर ये चीज़ गलत नहीं होगी, because यहाँ पे आप देख सकते हैं Al Biruni depended almost exclusively on the works of Brahmans, often citing passages from the Vedas, Puranas and Bhagavad Gita. तो ये इंपॉर्टेंट बात बन जाती है, ऐसी चीज़ों से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। दोस्तों ना बात करते हैं कि अलबरूनी ने कास्ट सिस्टम को किस रूप में देखा। तो अलबरूनी ने कास्ट सिस्टम को एक्सप्लेन करने का प्रयास किया और इसे कंपेयर भी किया बाकी सोसाइटीज़ के साथ। जैसे इन्होंने ये बताया कि एंशिएंट पर्सिया में भी चार सोशल कैटेगरीज देखने को मिलती थी। पहली थी नाइट्स की, प्रिंसेस की यानी राजाओं की, दूसरा मंक्स की, तीसरी फायर, फायर प्रीस्ट की और चौथी लॉयर्स की। और इस तरीके से अलग-अलग, अ, लोगों में सोशल कैटेगरीज देखने को मिलती थी। और फाइनली पीजेंट्स आर्टिसन की, यानी दूसरे शब्दों में आप कह लें तो, अ, जो अलबरूनी है इन्होंने यह भी समझाने का प्रयास किया कि इंडिया में जो सोशल डिवीजन देखने को मिल रहा है ये केवल इंडिया में ही यूनिक नहीं है, बाकी देशों में भी इस तरीके के कुछ सिमिलर फीचर्स देखने को मिल जाते हैं।
इसके बाद अगर हम देखें तो यह भी इनके द्वारा बताया गया है within Islam all men were considered equal differing only in their observance of piety. इसके बाद इन्होंने भले ही Brahmanical description of caste system को एक्सेप्ट किया, लेकिन यह बताया कि जो पॉल्यूशन का, पॉल्यूशन की जो धारणा है, नोशन ऑफ पॉल्यूशन, इसे डिसअप्रूव किया गया अलबरूनी के द्वारा। इन्होंने यह कहा कि जो भी स्टेट ऑफ इम्प्योरिटी में फॉल करती है वो अपने ओरिजिनल कंडीशन को रीगेन का प्रयास, रीगेन करने का प्रयास करती है। जैसे इन्होंने एग्जाम्पल भी दिया कि जो सन है ये एयर को क्लीन करती है, जो सॉल्ट है सी में ये प्रिवेंट करता है वाटर को पॉल्यूट होने से। और अगर ये चीज़ें नहीं होंगी तो अलबरूनी के अकॉर्डिंग जीवन में, अर्थ में लाइफ जो है ये बिल्कुल इम्पॉसिबल हो जाएगा। तो यही बात है कि जो कंसेप्शन है सोशल पॉल्यूशन का, जो कि कास्ट सिस्टम के अंदर शामिल था, ये चीज़ उनके अकॉर्डिंग लॉज ऑफ नेचर के कॉन्ट्ररी में है। सोर्स फाइव देखिए तो सिस्टम ऑफ वर्णा यानी वर्णा सिस्टम पर भी डिस्कशन किया गया अलबरूनी के द्वारा। तो ये पर्टिकुलर बात ध्यान रखिएगा, बिकॉज ऐसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं स्टेटमेंट्स के फॉर्मेट में कि Al Biruni discussed about varna system और नॉट, तो उसमें आप, उस टाइम आपको ये ध्यान रखना है। दोस्तों देखिए अलबरूनी ने जो कास्ट सिस्टम का डिस्क्रिप्शन दिया है, ये इन्होंने जो नॉर्मेटिव संस्कृत टेक्स्ट पढ़े हैं इनसे काफ़ी ज़्यादा इन्फ्लुएंस है, और इसमें एक तरीके से जो रूल्स हैं जो सिस्टम को गवर्न करेंगे उन चीज़ों से संबंधित इन्होंने डिस्कस किया है। लेकिन रियल लाइफ में ये चीज़ बिल्कुल रिजिड नहीं थी, यानी एक्सेप्शंस काफ़ी ज़्यादा थे। जैसे एग्जाम्पल की हम बात करें तो जो अंत्यजय के रूप में डिफाइन किए गए हैं, यानी जो सिस्टम के बाहर जिनका जन्म हुआ है, were often expected to provide inexpensive labour to both peasant and zamindar. तो एक तरीके से आप कह लें कि बिल्कुल रिजिड कास्ट सिस्टम वाला प्रोविजन नहीं देखने को मिलेगा, एक्सेप्शंस हर जगह हैं। तो अदर वर्ड्स में आप कहें तो भले ही ये सोशल ऑपरेशन के सब्जेक्टेड हैं, फिर भी इकोनॉमिक नेटवर्क्स में तो ये शामिल हैं। सो, जो हाईलाइटेड पार्ट्स हैं इस पीडीएफ के अंदर वो मैं शेयर कर दूंगा, मैं कंप्लीट पीडीएफ को शेयर कर दूंगा हमारे Telegram Channel में, तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स से जाकर के आप ज्वाइन कर लें। इसके अलावा मैं उम्मीद रख रहा हूं कि आप इसके प्रॉपर नोट्स भी बना रहे होंगे हाईलाइटेड पार्ट से, और जो चीज़ें मैं एक्स्ट्रा बता रहा हूँ प्रीवियस ईयर क्वेश्चन भी साथ में आप नोट डाउन करें जो बिल्कुल यूनिक हैं उन क्वेश्चन को। और अभी हमने जितना डिस्कस किया उनके प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को हम नेक्स्ट लेक्चर में कवर करने वाले हैं। सो, उम्मीद है इस वीडियो सीरीज़ से आपको हेल्प मिल रही होगी। आपने राय अथवा विचार कमेंट करके हमें ज़रूर बताएं और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।